नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको Symmetric group, permutation group की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे transposition के बारे में कि किसी भी permutation group में transposition क्या होता है, और इसके इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन भी देखेंगे और इसके क्या यूज हो सकते हैं उसके बारे में भी बात करेंगे। A cyclic, a cycle of length two is called transposition, यानी किसी permutation में अगर लेंथ टू की कोई साइकिल है उसको हम डायरेक्टली transposition बोलेंगे, और अगर लेंथ टू की साइकिल नहीं है तो उसको हम transposition में लिख सकते हैं। और transposition के जो है इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि इससे हम सिग्नेचर आसानी से फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट एक्सप्रेशन दे रखे हैं। सबसे पहला क्या है कि अगर सिग्मा हमारा कोई इस तरह का permutation है A one A two A R, यानी ये आर साइकिल है, तो इसको हम क्या कर सकते हैं, इसको हम permutation यानी transposition के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहाँ one A one A two A R, इसको हम क्या लिख सकते हैं, A one A two A one A three A one A four A one A R. और ये कैसे लिख सकते हैं, यहाँ पर हम इसको जो है मल्टीप्लाई करें तो हमें ये मिल जाएगा, और मल्टीप्लाई करना हम जानते हैं। यहाँ पे ए की इमेज क्या है, ए टू है, और यहाँ पे यहाँ पे ए टू की इमेज क्या है, ए टू ही है, ठीक है। ऐसे देखो यहाँ पे ए वन की इमेज ए टू है और यहाँ पे ए टू की इमेज क्या है, ए वन है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ए वन की इमेज क्या है, ए थ्री, तो ए टू ए टू की इमेज क्या हो गई, ए थ्री हो गई। तो यहाँ पे A one A two A three आएगा नेक्स्ट। सिमिलरली यहाँ पे अगर हम देखें ए थ्री की इमेज क्या है, ए वन, और यहाँ पे ए वन की इमेज क्या है, ए फोर, तो यहाँ पे ए थ्री की इमेज क्या हो जाएगी, ए फोर। तो इस तरह से यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें फिर से जो है आर साइकिल मिल जाएगी। तो इस तरह से क्या है कि every R cycle can be expressed as the product of R minus one transposition. अब यहाँ पे अगर जैसे यहाँ पे ये एग्जांपल दे रखा है वन टू थ्री फोर, अगर इसको हमें लिखना है transposition में तो हम किस तरह से लिख सकते हैं, one two one three one four, ठीक है। तो यहाँ पे ये लेंथ are इसकी कितनी थी, फोर थी, और transposition कितने आए, तीन transposition आए। तो वही चीज़ यहाँ पे बोल रहा है कि आर साइकिल अगर है तो उसमें आर माइनस वन transposition होंगे। दूसरा क्या है कि a cycle does not change by rearranging elements maintaining cycle order, यानी साइकिल का ऑर्डर मेंटेन रखना है। जैसे कि अगर हम इधर से चलें, जैसे ये साइकिल हमने बनाई है एक, ठीक है, यहाँ पे ये वन हो, ये टू हो, ये थ्री हो, ये फोर हो। तो अब हम यहाँ पे अगर वन टू थ्री फोर इस तरह से दे रखा है तो हम कहीं से भी स्टार्ट हो जाएं वो सारे क्या होंगे, इक्वल होंगे। जैसे यहाँ पे हम थ्री से अगर स्टार्ट हो जाएं तो three four one two three four one two, अगर टू से स्टार्ट हो जाए two three four one two three four one. तो अगर हम साइकिल में मेंटेन रखें कि जहाँ कि साइकिल को हम मेंटेन रखें, यानी अगर हम वन से स्टार्ट हो रहे हैं तो इस तरह से ही चलें, टू से हैं तो इस तरह से चलें, तो इस तरह की जो साइकिल होंगी वो हमेशा इक्वल होंगी। लेकिन यहाँ पे देखो, इसको हमने अगर लिखा है transposition में तो वो इस तरह से आया है, और अगर हम इसको लिखेंगे तो वो किस तरह से आएगा, वो three four three one three two आएगा। इस तरह से यहाँ पे two three three two four two one आएगा। तो यहाँ पे तीसरा इंपॉर्टेंट जो है ऑब्जर्वेशन देख लेते हैं, every permutation can be expressed as the product of transposition in different many ways. तो किसी भी आर साइकिल के ज़रूरी नहीं कि यूनिक जो है हम उसका यूनिक transposition के फॉर्म में लिख सकें, ये ज़रूरी नहीं है, हम उसको कई डिफरेंट तरीके से भी लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये साइकिल्स तो सेम है, लेकिन अगर इसके हम transposition में लिख रहे हैं तो ये transposition अलग आ रहा है, ये अलग आ रहा है, ये अलग आ रहा है, लेकिन इसका प्रोडक्ट करेंगे तो हमें ये मिल जाएगा, इसका प्रोडक्ट अगर हम इसको सिंप्लीफाई करके लिखेंगे तो ये मिल जाएगा, सिमिलरली इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये मिल जाएगा। अब यहाँ पे transposition का हमें फ़ायदा क्या होता है कि transposition से हम सिग्नेचर फाइंड आउट कर सकते हैं, और सिग्नेचर से जो है हम बहुत सारी चीज़ें फाइंड आउट कर सकते हैं। जैसे कि हमारा ए फोर ग्रुप है, वो हम ए एन जो ग्रुप है वो भी हम सिग्नेचर वन से ही फाइंड आउट करते हैं, जब जिसका सिग्नेचर वन होता है उन सबका कलेक्शन लेते हैं हम, ठीक है। तो आगे हम जो है सिग्नेचर की बात करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।